Dear students, welcome to GCU Learning Management System. Dear students, chapter number six, Chemical Bonding. इस चैप्टर में से आज हम दो टॉपिक कवर करेंगे। एक इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है जिसमें हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की डेफिनेशन, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के Periodic ट्रेंड्स और फिर अबनॉर्मल ट्रेंड्स को डिस्कस करेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। देखेंगे कि Periodic टेबल के कौन से ग्रुप्स हैं जहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटीज जो हैं उनकी वैल्यूज एबनॉर्मल हैं। इसके साथ साथ हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिस्कस करेंगे, इसके Periodic ट्रेंड्स देखेंगे और फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की एप्लीकेशंस भी देखेंगे। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन एफिनिटी को डिफाइन कर लेते हैं। Electron affinity is the energy released when electron is added to empty or partially filled orbital of an isolated gaseous atom in its valence energy level to form an anion. जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है, अगर हम फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात करें, जैसा कि ये डेफिनेशन भी फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की है, तो यूजुअली एनर्जी रिलीज होती है। जब भी हम इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे फर्स्ट इलेक्ट्रॉन, तो आमतौर पर यानी यूजुअली एनर्जी रिलीज ही होगी। क्लोरीन, आपने इलेक्ट्रॉन ऐड किया, क्लोराइड बन गया, एनर्जी विल बी रिलीज्ड। यानी जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है, किसी भी सिस्टम में जब पहला इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं, दैट इज मोस्टली एक्सोथर्मिक। अब जो इलेक्ट्रॉन ऐड होता है कहाँ होगा? ऐसे ऑर्बिटल में होगा जो एम्प्टी है या जो पार्शियली फिल्ड है। इलेक्ट्रॉन ऐड करना उतना ही आसान होगा जितना ऑर्बिटल कंप्लीशन के करीब होगा। जैसे पी सब शेल है, पी सब शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर फाइव इलेक्ट्रॉन है तो उसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करना बहुत इजी है। क्यों? क्योंकि वो एक इलेक्ट्रॉन लेकर कंप्लीटली फिल्ड सब शेल में चेंज हो रहा है। अगर फोर है तो उतना इजी नहीं है, क्योंकि फोर में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे फाइव होगा, फिर भी वो कंप्लीटली फिल्ड नहीं होगा। तो एनर्जी रिलीज होगी मोस्टली फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में। जब हम इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे वो किसी भी ऑर्बिटल में हो सकता है, एम्प्टी में भी हो सकता है, पार्शियली फील्ड में भी हो सकता है। और फिर वही कंडीशन जो हमने आयोनाइजेशन एनर्जी के लिए रखी थी कि ये गैसियस फॉर्म में होना चाहिए। गैसियस फॉर्म मींस कि जो भी एटम है उसमें दूसरे एटम के साथ फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ना हो। वैसे तो जब भी हम एटम की बात करते हैं तो इसका मतलब है गैसियस स्टेट ही है, लेकिन फिर भी मोर क्लियरली अगर हम देखें तो वो गैसियस स्टेट में ही होना चाहिए, एलिमेंटल फॉर्म में ना हो, मॉलिक्यूलर फॉर्म में ना हो। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के लिए, आयोनाइजेशन एनर्जी के लिए उसको गैसियस स्टेट में होना चाहिए, ताकि साथ वाले जो एटम है उनके साथ उसकी कोई फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ना हो। तो electron affinity, first electron affinity energy release होती है मोस्टली जब हम इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं और यूनी नेगेटिव आयन बन जाता है। अगर हम इसकी एग्जांपल देख लें, पूरे जो Periodic टेबल में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है वो क्लोरीन की है। क्लोरीन में जब इलेक्ट्रॉन ऐड होता है तो सबसे ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है। क्लोरीन गैसियस स्टेट में है, गैसियस एटम है, जब इसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो ये बन जाता है क्लोराइड। क्योंकि फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है, it will be exothermic, mostly exothermic होती है फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। और पूरे Periodic टेबल में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्लोरीन की है, यानी क्लोरीन में इलेक्ट्रॉन ऐड होने की टेंडेंसी पूरे Periodic टेबल में सबसे ज्यादा है और इसकी वैल्यू कितनी है, minus three forty nine kilo joule per mole. पूरे Periodic टेबल में सबसे कम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी सीजियम की है। अगर आपको याद हो लास्ट लेक्चर में मैंने आयोनाइजेशन एनर्जी के एक्सट्रीम जो एंड थे वो बताए थे कि सबसे ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी हीलियम की और सबसे कम सीजियम की। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्लोरीन की और सबसे कम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी सीजियम की है। क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पूरे Periodic टेबल में सबसे ज्यादा है। अगर हम फैक्टर्स देख लें तो फैक्टर्स में न्यूक्लियर चार्ज है, साइज ऑफ द एटम है, शील्डिंग इफेक्ट है, नेचर ऑफ द सबशेल है। तो यहाँ पर अगर हम इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज देखें, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जितना ज्यादा होता है इलेक्ट्रॉन अफिनिटी इतनी ही ज्यादा होती है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जितना ज्यादा होगा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उतनी ही ज्यादा होगी। Size of the atom, atom का साइज जितना छोटा होगा उतना ही इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के ज्यादा करीब होंगे। इसका मतलब है न्यूक्लियस उनको अपनी तरफ ज्यादा फोर्स के साथ अट्रैक्ट करेगा, तो साइज जितना छोटा होगा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उतनी ही ज्यादा होगी। अगर हम शील्डिंग इफेक्ट की बात करें तो शील्डिंग इफेक्ट जितना ज्यादा होता है, यानी आपस में इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन जितनी ज्यादा होती है, तो इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उतनी ही कम होगी, उतना ही इलेक्ट्रॉन ऐड करना मुश्किल हो जाएगा। लास्ट में है नेचर ऑफ द सब शेल या ऑर्बिटल। सब शेल या ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन ऐड करना तब इजी होगा जब वो कंप्लीट होने के करीब होगा। जैसे पी है, पी सब शेल में फाइव इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करना इजी है क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन लेकर ये कंप्लीटली फिल्ड हो जाएगा।
लेकिन अगर सब शेल पहले से ही कंप्लीटली फिल्ड हो, जैसा कि पी सब शेल है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं होगा, अब नेक्स्ट सब शेल में ऐड होगा, जिसकी वजह से हम ऐसे एलिमेंट्स की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी को आमतौर पर जीरो कंसीडर करते हैं। एस में देखिए, अगर एक इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन ऐड करना इजी है, अगर दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो नेक्स्ट फिर वो पी में ऐड होगा। इसी तरह अगर P1 और P2 में से देखें कि P1 और P2 है, किसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करना इजी होगा, तो P2 में इजी होगा। क्यों? क्योंकि P2 जब एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो वो हाफ फील्ड हो जाएगा। हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि हाफ फील्ड ज्यादा स्टेबल होते हैं। तो नेचर ऑफ द ऑर्बिटल या सब शेल, इसकी हम लास्ट में जाके डिटेल भी पढ़ेंगे, ये भी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी को अफेक्ट करते हैं। अब फैक्टर्स के बाद अगर हम इसके Periodic ट्रेंड्स देख लें तो Periodic ट्रेंड इसके सेम हैं जो आयोनाइजेशन एनर्जी के हैं। देखें ग्रुप्स में, ग्रुप्स में इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होता है, अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होगा तो इलेक्ट्रॉन अफिनिटी कम हो जाएगी, यानी इलेक्ट्रॉन के लिए अट्रैक्शन भी कम हो जाएगी। Size of the atom, down the group जाते हुए साइज बड़ा होता है, साइज बड़ा होगा तो इलेक्ट्रॉन अफिनिटी कम हो जाएगी। इसी तरह down the group shielding effect ज्यादा होता है, नंबर ऑफ शेल्स ज्यादा होते हैं, और नंबर ऑफ शेल्स बढ़ेंगे, शील्डिंग इफेक्ट बढ़ेगा, तो फिर electron affinity down the group कम होती जाएगी। अगर हम पीरियड्स में देखें इसके ट्रेंड्स अक्रॉस द पीरियड्स, तो across the period size small होता है। साइज अगर स्मॉल होगा तो इलेक्ट्रॉन के लिए अट्रैक्शन बढ़ जाएगी, अट्रैक्शन बढ़ेगी तो इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा हो जाएगी। Similarly across the periods effective nuclear charge ज्यादा होता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा हो, साइज स्मॉल हो, तो फिर इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा होती है। याद रखिएगा across the period number of shells भी चेंज नहीं होते और शील्डिंग इफेक्ट भी चेंज नहीं होता है। अब है अबनॉर्मल ट्रेंड इलेक्ट्रॉन अफिनिटी में। अगर आप इलेक्ट्रॉन अफिनिटी के ट्रेंड्स देखें तो देखें हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा है, क्योंकि अगर आप इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन चेक करें तो S1 है, ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा ताकि S2 होके कंप्लीटली फिल्ड हो जाए। जबकि हीलियम नोबल गैस है, इसकी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी जीरो है, क्यों? क्योंकि इसका सब शेल कंप्लीट है। इसके बाद सेकंड पीरियड स्टार्ट हो जाता है, लिथियम की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा है, क्यों? लिथियम की जो वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो S1 है, और बेरिलियम की देखें इलेक्ट्रॉन अफिनिटी पॉजिटिव में चली गई है, क्योंकि बेरिलियम जो है इसकी इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो टू एस टू है, इसका सब शेल कंप्लीट होता है। अगर हम इलेक्ट्रॉन ऐड करना चाहते हैं तो इसके वैलेंस शेल में जो टू पी एम्प्टी है उसमें ऐड करना पड़ेगा, और एम्प्टी में ऐड करने के लिए एनर्जी ज्यादा रिक्वायर्ड होगी। याद रखिएगा हमने शुरू में लेक्चर के कहा था कि first electron affinity mostly exothermic होती है, हमेशा की बात नहीं की, हमेशा जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन अफिनिटी एक्सोथर्मिक नहीं होगी। जैसा कि यहाँ पर देखें इलेक्ट्रॉन अफिनिटी बेरिलियम की पॉजिटिव में चली गई है नेगेटिव की बजाय, क्यों?
बेरिलियम का अगर आप एटॉमिक नंबर देखें तो बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर है, फर्स्ट शेल में टू इलेक्ट्रॉन है और सेकंड शेल में भी टू है। फर्स्ट शेल में सब शेल एस है, सेकंड में एस है और पी है। अब पहला तो सब शेल कंप्लीट है, पहले शेल का सब शेल, दूसरे सब शेल का एस तो कंप्लीट है लेकिन पी एम्प्टी है। अब इलेक्ट्रॉन अगर ऐड करेंगे तो हमें पी में ऐड करना पड़ेगा जो एम्प्टी है, जो कि इसको अनस्टेबल कर देगा क्योंकि इसकी अब कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल है और चूंकि इसमें अनस्टेबिलिटी आ रही है, अनस्टेबिलिटी आने की वजह से जो है ये इसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड करना मुश्किल हो जाएगा, एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो बेरिलियम की फर्स्ट इलेक्ट्रॉन अफिनिटी एंडोथर्मिक है। फिर देखें इलेक्ट्रॉन अफिनिटी बढ़ती जा रही है लेकिन नाइट्रोजन वाले ग्रुप में जाके फिर कम हो गई। क्यों कम हुई नाइट्रोजन वाले ग्रुप में? क्योंकि नाइट्रोजन वाला ग्रुप जो है उसकी कॉन्फ़िगरेशन जो है वो पी थ्री है। पांचवें ग्रुप की कॉन्फ़िगरेशन, ये पांचवा ग्रुप है, बेरिलियम का ग्रुप दूसरा है, नाइट्रोजन वाला ग्रुप पांचवा ग्रुप है, तो पांचवें ग्रुप की कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल होती है, हाफ फील्ड होती है कि एक इलेक्ट्रॉन लेकर अपनी कॉन्फ़िगरेशन को अनस्टेबल नहीं करना चाहते, जिसकी वजह से पांचवें ग्रुप के मेंबर्स भी इजीली इलेक्ट्रॉन गेन नहीं करते। उसके बाद ऑक्सीजन है और फ्लोरीन। अगर आप देखें पीक पे सारे हैलोजेंस हैं, हैलोजेंस की इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज सबसे ज्यादा होती हैं। वजह क्या है, सातवें ग्रुप की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी सबसे ज्यादा क्यों है? क्योंकि जो सेवंथ ग्रुप है इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है पी फाइव, ये पी फाइव सेवंथ ग्रुप की है, हैलोजन की कॉन्फ़िगरेशन है, तो ये फौरन एक इलेक्ट्रॉन लेकर अपनी कॉन्फ़िगरेशन को पी सिक्स करके स्टेबल कर लेते हैं। तो पूरे Periodic टेबल में याद रखिएगा सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज हैलोजेंस की हैं और हैलोजन में देखें सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन अफिनिटी क्लोरीन की है। पूरे Periodic टेबल में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज हैलोजेंस की हैं। नॉन मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स की इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज ज्यादा होती हैं और मेटल की इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज कम होती हैं। अगर आप देखें तो ये मेटल्स हैं वो नीचे पड़ी हुई हैं, सोडियम, मैग्नीशियम है, कैल्शियम, पोटेशियम वगैरह। अब अगर नेक्स्ट पीरियड में देखें, ये फ्लोरीन के बाद इसी पीरियड में दूसरे पीरियड में फ्लोरीन के बाद नियॉन आता है, तो देखें नियॉन में इलेक्ट्रॉन ऐड करना कितना मुश्किल काम है, उसकी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी पॉजिटिव में चली गई है क्योंकि उसके कॉन्फ़िगरेशन पहले ही स्टेबल है, पी सिक्स है। अगर आप इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करना चाहते हैं तो इसके नेक्स्ट सब शेल में जाएगा जो कि एम्प्टी है और वहां पर इलेक्ट्रॉन ऐड करना बहुत मुश्किल है। इसी तरह सोडियम की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा है क्योंकि एस वन है, और उसके बाद मैग्नीशियम की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी देखें कितनी कम होगी, पॉजिटिव में चली गई, एंडोथर्मिक हो गई है क्योंकि इसकी कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल है, एस टू है। एक नया ऐड करना, इलेक्ट्रॉन ऐड करना इसकी कॉन्फ़िगरेशन को स्टेबल करने वाली बात है, इसकी वजह से ये इजीली इलेक्ट्रॉन नहीं लेगा। फिर इलेक्ट्रॉन अफिनिटी बढ़ी एल्यूमिनियम की ज्यादा हुई, सिलिकॉन की, लेकिन फास्फोरस की फिर नीचे गिर गई क्योंकि फास्फोरस का तल्लक पांचवें ग्रुप से है और पांचवें ग्रुप से तल्लक होने की वजह से इसकी कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल है, हाफ फील्ड है, एक नया इलेक्ट्रॉन ऐड करना मुश्किल है।
फिर पी ये सल्फर है और सल्फर के बाद देखें क्लोरीन है, हेलोजन में है, पी फाइव कॉन्फ़िगरेशन है, तो इसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होगी। और फिर देखें electron affinity means energy release ज्यादा होगी। अगर आप फिर नेक्स्ट नोबल गैस पे जाएं तो देखें वो और ज्यादा एंडोथर्मिक प्रोसेस हो गया है। तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी एंडोथर्मिक हो सकती है जब कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल हो, तो फिर एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन देने के लिए, एनर्जी रिलीज नहीं होगी। इसमें जो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है किन ग्रुप्स की है, दूसरे ग्रुप की है क्योंकि ये एस टू होता है। इसी तरह पांचवें ग्रुप की है क्योंकि ये हाफ फील्ड होता है, पी थ्री इसका वैलेंस शेल जो है उसमें कॉन्फ़िगरेशन, और आठवें ग्रुप में कंप्लीटली फील्ड होता है। तो ये ऐसे ग्रुप्स हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन ऐड करने के लिए एनर्जी प्रोवाइड भी करनी पड़ेगी, यानी ये वाला प्रोसेस एंडोथर्मिक हो जाएगा। Usually first electron affinity exothermic होती है, but it may be endothermic when electronic configuration of the element is stable. अब अगर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी और फ्लोरीन और क्लोरीन देखें, पूरे Periodic टेबल में सबसे ज्यादा हेलोजेंस की इलेक्ट्रॉन एफिनिटीज हैं और हेलोजन में सबसे ज्यादा क्लोरीन की है। क्लोरीन की जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है वो है माइनस थ्री फोर्टी नाइन, जबकि जो फ्लोरीन है इसकी electron affinity almost minus three three seven है। यानी क-, फ्लोरीन में कम एनर्जी रिलीज होती है, क्लोरीन में ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है। वजह क्या है? एक्चुअली जो फ्लोरीन है इसका साइज स्मॉल होता है और इसके साइज स्मॉल होने की वजह से इसमें जो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है वो थिक होता है। साइज छोटा है, इलेक्ट्रॉन सेवन है, इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड थिक है, वो thick electronic cloud incoming electron को रिपेल करके रखता है, वो ऐड नहीं होने देता। अगर आप पूरा पीरियड देखें, सबसे पहले लिथियम आएगा, लिथियम का साइज बड़ा होगा, फिर उसके बाद बेरिलियम है, बेरिलियम के बाद आ जाएगा बोरोन, बोरोन के बाद कार्बन, कार्बन के बाद आ जाएगा, अगर हम इसको रीड्रा कर लें, सबसे पहले लिथियम, लिथियम के बाद बेरिलियम, बेरिलियम के बाद बोरोन, बोरोन के बाद कार्बन, कार्बन के बाद नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के बाद ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बाद फ्लोरीन। इस तरह से across the period size small होते जाएंगे। अब लिथियम में टोटल इलेक्ट्रॉन थ्री है, साइज इतना बड़ा है, लेकिन फ्लोरीन का साइज छोटा है और इलेक्ट्रॉन कितने हैं इसमें? नाइन इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि एटॉमिक नंबर नाइन है और इसके वैलेंस शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन है। सेवन इलेक्ट्रॉन से मुराद है इसके वैलेंस शेल में कॉन्फ़िगरेशन टू एस और टू पी आ जाएगी। तो इसमें इसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड टू पी फाइव है, इसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड थिक हो जाता है, यानी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज्यादा हो जाती है साइज स्मॉल होने की वजह से, जिसकी वजह से फ्लोरीन में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करना एज कंपेयर टू क्लोरीन मुश्किल है। अगरचे फिर भी एनर्जी बहुत ज्यादा रिलीज हुई है माइनस थ्री थ्री सेवन, लेकिन क्लोरीन से कम हुई है, क्योंकि क्लोरीन का साइज फ्लोरीन से बड़ा है, ग्रुप में एक स्टेप नीचे चले गया, उसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड इतना थिक नहीं है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन भी two S, three S two three P five है, यानी एस टू और पी फाइव है, लेकिन उसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करना एज कंपेयर टू फ्लोरीन easy है। तो due to thick electronic cloud, due to small size, chlorine में इलेक्ट्रॉन है, सॉरी फ्लोरीन में इलेक्ट्रॉन ऐड करना मुश्किल है एज कंपेयर टू क्लोरीन। अगर हम हायर इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज की बात की करें तो first electron affinity usually mostly first electron affinity exothermic होती है, अगरचे हमने देख लिया एंडोथर्मिक भी हो सकती है जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल हो, लेकिन सेकंड इलेक्ट्रॉन अफिनिटी हमेशा एंडोथर्मिक होगी। सेकंड इलेक्ट्रॉन अफिनिटी में एक्सो तो बिल्कुल है ही नहीं, first electron affinity mostly exo है लेकिन एंडो हो सकती है, लेकिन सेकंड इलेक्ट्रॉन अफिनिटी जो है वो हमेशा एंडोथर्मिक होगी। वजह क्या है? वजह यह है कि जब एक इलेक्ट्रॉन किसी भी सिस्टम में ऐड हो जाता है, अब जब आप उसमें दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं उस पर तो नेगेटिव चार्ज आ चुका है, दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं इलेक्ट्रॉन पर भी नेगेटिव चार्ज है, तो जो नेगेटिव चार्ज है वो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को रिपेल करता है, उस रिपल्शन को ओवरकम करने के लिए एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है। यानी जब फर्स्ट इलेक्ट्रॉन ऐड होगा तो यूनी नेगेटिव आयन बन जाएगा। अब यूनी नेगेटिव आयन में एक और इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर तो नेगेटिव चार्ज है और ये यूनी नेगेटिव आयन है, ये भी नेगेटिव चार्ज है, तो नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करता है। इस रिपल्शन पर काबू पाने के लिए, टू ओवरकम दिस रिपल्शन, एक जो इलेक्ट्रॉन है ऐड करना है अगर एक्स्ट्रा, उस रिपल्शन पर काबू पाना है, ओवरकम करना है, तो एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। यही वजह है फर्स्ट इलेक्ट्रॉन अफिनिटी के अलावा जितनी भी इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज की वैल्यूज होंगी वो सारी की सारी वैल्यूज एंडोथर्मिक होगी। First electron affinity mostly exothermic, लेकिन ये एंडोथर्मिक भी हो सकती है। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? Tendency of an atom to share attract the shared pair of electron towards itself. इसका कोई यूनिट नहीं होता। अब देखें जो आयोनाइजेशन एनर्जी है और जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है, उनकी खास बात यह है कि आयोनाइजेशन एनर्जी और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में हम इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं या निकालते हैं जब उसको हम फ्री स्टेट में ले आते हैं, जब वो गैसियस स्टेट में होता है, जब वो एटॉमिक स्टेट में होता है। यानी ionization energy, minimum amount of energy required to remove an electron from gaseous atom. Electron affinity, energy released when electron is added to gaseous atom. लेकिन जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है इसके बारे में खास बात यह है कि ये एटम की प्रॉपर्टी है इन आ मॉलिक्यूल। जैसा कि देखिए हमारे पास एच एफ है, हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल है, दो डिफरेंट तरह के एटम है, दोनों के दरमियान शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ये जो फ्लोरीन है ये इस पेयर को अपनी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट करके रखता है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है।
तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा जिसकी होगी वो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो ये जो electronegativity, this is the property of an atom in a molecule, ये मॉलिक्यूल में प्रॉपर्टी है, जबकि आयोनाइजेशन एनर्जी और इलेक्ट्रॉन अफिनिटी जो है, जो एटम की प्रॉपर्टीज हैं फ्री स्टेट में, जब उसकी किसी के साथ कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू ये पॉलिंग ने डिटरमिन की थी और इसने आर्बिट्रेरी सबसे ज्यादा जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू थी वो फ्लोरीन को दी थी। फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पूरे Periodic टेबल में सबसे ज्यादा है और सीजियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पूरे Periodic टेबल में सबसे कम है। एक तरफ सीजियम है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है और दूसरी तरफ फ्लोरीन है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा है। याद रखिएगा सीजियम जो है ये मोस्ट रिएक्टिव मेटल है Periodic टेबल में और fluorine is the most reactive non metal in the periodic table. ये Periodic टेबल के एक्सट्रीम एंड्स हैं। Fluorine most reactive non metal और सीजियम मोस्ट रिएक्टिव मेटल है। जो फ्लोरीन है इसकी वैल्यू आर्बिट्रेरी फोर रखी गई है जो कि Periodic टेबल में सबसे ज्यादा है। अगर हम Periodic ट्रेंड्स देख लें तो अक्रॉस द पीरियड, पीरियड्स में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, शील्डिंग इफेक्ट तो कांस्टेंट रहता है, फिर ज्यादा क्यों होती है? एक्चुअली इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है और साइज स्मॉल हो जाता है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होगा तो वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन पर न्यूक्लियस की पुल ज्यादा होगी और ये अपनी तरफ शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर को भी ज्यादा खींच के रखेगा और इसी तरह एटॉमिक साइज कम हो जाएगा। Periodic टेबल में बिल्कुल आयोनाइजेशन एनर्जी की तरह इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी Periodic टेबल में, Periodic टेबल में सेम ट्रेंड्स हैं, ग्रुप्स में भी पीरियड्स में भी, यहाँ पर ग्रुप मिस हो गए हैं, ग्रुप्स में भी सेम है, जैसा कि आयोनाइजेशन एनर्जी के ट्रेंड है, जैसा कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के। Ionization energy across the period ज्यादा होगी, electron affinity across the period ज्यादा होगी, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी अक्रॉस द पीरियड ज्यादा होगी। ये तीनों अक्रॉस द पीरियड ज्यादा होते हैं क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है, क्योंकि साइज स्मॉल हो जाता है। Down the group ionization energy कम होती है, down the group electron affinity भी कम होती है, डाउन द ग्रुप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कम होती है। क्यों? इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होता है, साइज बड़ा हो जाता है, नंबर ऑफ शेल्स बढ़ जाते हैं, शील्डिंग इफेक्ट बढ़ जाता है, जिसकी वजह से डाउन द ग्रुप ये तीनों आयोनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाते हैं। अब हम देख लेते हैं एप्लीकेशंस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से हमें नेचर ऑफ द बॉन्ड का पता चलता है। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस जीरो हो तो बॉन्ड नॉन पोलर होगा। आमतौर पर हम देखते हैं कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस जीरो से पॉइंट फोर तक भी आ जाए तब भी बॉन्ड नॉन पोलर होता है।
जैसा कि देखें सी एच फोर है, सी एच फोर में कार्बन और हाइड्रोजन बॉन्ड है। कार्बन और हाइड्रोजन बॉन्ड में कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 है और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1 है। तो ये जो डिफरेंस आएगा दोनों के दरमियान वो 0.4 का आएगा। इसका मतलब है कार्बन और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड है वो नॉन पोलर है। जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का जो डिफरेंस है वो 1.7 से ज्यादा हो जाए तो हम कहते हैं बॉन्ड आयनिक है। आयनिक बॉन्ड याद रखिएगा, जब भी बॉन्ड आयनिक होगा तो आयनिक बॉन्ड पोलर ही होते हैं। आयनिक कंपाउंड सारे के सारे पोलर होते हैं। ये जो पोलर और नॉन पोलर, नॉन पोलर वाला कंसेप्ट है, ये वाला कॉन्सेप्ट आता है सिर्फ कोवेलेंट बॉन्ड के लिए। जो हमारे पास आयोनिक बॉन्ड्स हैं ये तो होंगे ही पोलर और इनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस भी बहुत ज्यादा होगा। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 0.5 से 1.6 आ जाए तो हम कहते हैं ये वाला बॉन्ड पोलर है। यानी अगर 0 से 0.4 आ जाए तो नॉन पोलर है, भी कोवेलेंट है, नॉन पोलर कोवेलेंट। और अगर 0.5 से 1.6 के दरमियान आ जाए तो हम कहते हैं ये पोलर कोवेलेंट है, दोनों बॉन्ड कोवेलेंट। 1.6 से कम कम कोवेलेंट होगा, लेकिन कोवेलेंट पोलर भी हो सकता है और नॉन पोलर भी। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 1.7 आ जाए तो हम कहते हैं 50% आयोनिक, 50% कोवेलेंट, लेकिन बॉन्ड फिर भी पोलर ही होगा। और अगर 1.7 से ज्यादा आ जाए तो बॉन्ड आयोनिक होगा, आयनिक होगा तो बॉन्ड पोलर होगा। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि 0 से 0.4 तक, 0 से 0.4 तक बॉन्ड नॉन पोलर है। इसके अलावा इससे ज्यादा जब भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आएगा बॉन्ड पोलर ही होगा, वो कोवेलेंट भी हो सकता है और वो आयोनिक भी हो सकता है। दूसरी बात, दूसरी इसकी एप्लीकेशन, हमें इससे आयनिक करेक्टर पता चलता है क्योंकि electronegativity difference is called ionic character. जैसा कि NaCl में आयोनिक करेक्टर 72% है, लेकिन सीजियम फ्लोराइड में 92% है। सीजियम फ्लोराइड में दोनों एक्सट्रीम एंड है। Caesium is the most reactive metal and fluorine is the most reactive non metal. इसकी वजह से इनमें आयनिक करेक्टर सबसे ज्यादा है 92%। याद रखिएगा, electronegativity difference is called ionic character. तो नेट हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं, हमने ये, अ, रिजल्ट जो है वो डिड्यूस किया है। कंक्लूजन हमारी ये है कि 0 से 0.4 तक बॉन्ड नॉन पोलर है और 0.5 से ऑनवर्ड सारे के सारे बॉन्ड जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 0.5 से ज्यादा होगा तो तब सारे के सारे बॉन्ड पोलर हो जाएंगे। नेक्स्ट इसकी एप्लीकेशन है बॉन्ड एनर्जी की। जितना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज्यादा होगा बॉन्ड उतना ही स्ट्रांग होगा और बॉन्ड जितना स्ट्रांग होगा उसको ब्रेक करना उतना ही मुश्किल होगा। इसका मतलब है greater, greater the electronegativity difference stronger the bond.
हम ऐसे भी कह सकते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज्यादा होगा तो बॉन्ड शॉर्ट हो जाएगा, उसकी लेंथ कम हो जाएगी। तो greater the electronegativity difference, shorter and stronger the bond. ये, अ, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की एक और एप्लीकेशन हो जाएगी। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का लेक्चर, जिसमें हमने इलेक्ट्रॉन अफिनिटी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को कवर किया। Thank you very much.